और आज तारीख है उन्नीस अगस्त और मैं आपके लिए लेके आया हूँ आज की Hindu vocabulary. So this is about me, I have been auditor in Ministry of Defence. आप मेरे बारे में यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने अभी तक मेरा Facebook पेज लाइक नहीं किया है तो आप वो लाइक कर लीजिए, क्योंकि Facebook पेज पर मैं डेली अपडेट्स डालता रहता हूँ। अपने जो भी हमारी चीज़ें होती रहती हैं, जो भी चेंजेस वगैरह होते रहते हैं, उनको मैं डाल अपडेट करता रहता हूँ Facebook पेज पे, तो आप वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पे आप मेरा चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, that is Aman Trivedi. Telegram पे आप सर्च कीजिएगा at the rate Aman Trivedi तो आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। वहाँ से आपको इस वीडियो की पीडीएफ और जो भी हमारे अपडेट्स होते हैं वहाँ पे मिलेंगे। साथ ही साथ मैं डेली आपको असाइनमेंट देता हूँ, जिसमें मैं आपको थर्टी क्वेश्चंस डेली के देता हूँ। तो वो तीस क्वेश्चंस का असाइनमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे मैं उन असाइनमेंट्स और सभी चीज़ों के लिंक्स वगैरह फॉरवर्ड करता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। पहला हमारा जो आज की जो मैं बात है, पहले मैं आपको बताना चाहूँगा Unacademy प्लस के बारे में। ये दो मेरे कोर्सेज हैं जो कि शुरू हुए हैं। ये सोलह अगस्त से शुरू हुआ है। तो ये कोर्स आपका C G L pre and mains दो हज़ार उन्नीस के लिए पूरी तरीके से है ये कोर्स। इसमें आप मुझ मैं इसमें रीजनिंग और vocabulary कवर कर रहा हूँ। तो अगर आप इसको बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इसके लिए Unacademy प्लस को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा अगर आप ज्योमेट्री को प्रैक्टिस करना चाहते हैं, practice course on geometry through two hundred plus M C Qs, ये मैं कल से शुरू कर रहा हूँ। तो अगर आप इस बैच को भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। This course has been started by me और ये दोनों ही ये बीस अगस्त और सोलह अगस्त से शुरू होगा। इसके अलावा अगर इनको आपको ज्वाइन करना है तो आपको Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। उसके लिए आप गेट सब्सक्रिप्शन में जाइए और आप ट्वेल्व मंथ का प्लान चूज़ करेंगे तो और कंटिन्यू करेंगे तो आपको यहाँ रेफरल कोड डालने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आप amantrivedi एंटर करेंगे, अप्लाई करेंगे तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा अगर आपके पास कुछ क्रेडिट्स होंगे आप इन्हें भी अप्लाई करेंगे तो दस परसेंट का और डिस्काउंट मिलेगा। इस तरीके से आपको टोटल ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और आपकी जो कॉस्ट पाँच हज़ार दिख रही है, पाँच हज़ार से घट के फोर थ्री टू जीरो या इसके आसपास आपकी हो जाएगी, चार हज़ार के आसपास। तो आप इसे एनरोल कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके बाद जितने भी टीचर्स Unacademy पर पढ़ा रहे हैं, फिर चाहे वो पवन राव सर हों या अभिनय सर हों, सभी की क्लासेस आपको मिल जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं आज की बात को, आज के आज के पेपर को। आज के पेपर में जो भी हमारे वर्ड्स आए उनको हम देखेंगे। So let's start. पहला देखिए लिखा हुआ है eighteen killed in Himachal Pradesh rain, land slips hundred stranded. Stranded का मतलब होता है फंस जाना। जैसे ये किसी बारिश वगैरह की वजह से कहीं पर लोगों के फंस जाने के लिए जो वर्ड आता है वो स्ट्रैंडेड ही आता है। तो इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है इन्होंने स्ट्रैंडेड कि अठारह लोग मर चुके हैं हिमाचल प्रदेश की बारिश में और लैंडस्लाइड लैंडस्लाइड्स की वजह से, और हजारों लोग फंसे हुए हैं वहाँ पर। स्ट्रैंडेड मतलब ये है। इसके अलावा यहाँ पर कहते हैं abrogation of article three seventy is right, Congress has lost its way. Hooda ने कहा है कि अब्रोगेशन यानी कि जो कैंसिल है, अब्रोगेशन के जो मीनिंग है वो मैं लास्ट क्लास में आपको बता चुका था, एक बार हम फिर से उन्हें रिवाइज करेंगे फटाफट। तो अब्रोगेशन बेटा क्या है? अब्रोगेशन नाउन होता है, ठीक है।
बनता किससे है ये अब्रोगेशन? अब्रोगेशन अब्रोगेट वर्ब से बनता है। Abrogate is a verb. Meaning होता है to abolish any authoritative action, किसी एक्शन को, किसी कानून को खत्म करना, किसी चीज कानून को पूरी तरीके से खत्म करने के सेंस में आता है। सिनोनिम्स के तौर पे आप याद रख सकते हैं abate, abolish, annul, avoid, dissolve या इनवैलिडेट। ये सारे के सारे वर्ब हो जाते हैं जिनका मतलब हो जाता है आपका किसी चीज को, किसी कानून वगैरह को खत्म करने के सेंस में। अगला देखिए सेंटेंस लिखते हैं, memos warn of food drug shortage और if U K leaves E U without deal. इसके अलावा इसमें कुछ खास वर्ड नहीं था। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो कहते हैं Archer on the prowl again but Australia survives in Lord's test. तो आर्चर ऑन the prowl, अब यहाँ पर टर्म क्या आया है, on the prowl. On the prowl का मतलब क्या होता है? <clears throat> देखिए ऑन the prowl की अगर हम बात करें तो मीनिंग होता है ऑफ एन एनिमल या फिर person moving quietly and carefully hunting और लुकिंग फॉर समथिंग, यानी कि चुपचाप अपने शिकार कर रहे हैं, करने के सेंस में आता है आपका ऑन the prowl. तो आर्चर ऑन the prowl का मतलब हो गया कि जोफ्रा आर्चर अभी भी अपने शिकार कर रहे हैं, यानी कि लगातार विकेट ले रहे हैं और काफी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। तो ऑन the prowl का मतलब हो जाता है कि शिकार करने के सेंस में आता है ऑन the prowl. ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें तो कहता है there was a fox on the prowl near the chickens, यानी कि वहां पर एक फॉक्स थी जो चुपचाप अपने शिकार करने की कोशिश कर रही थी नियर चिकन्स, यानी कि चिकन्स के पास में। ओके, अगला देखो यहाँ पर लिखते हैं curbs on movement back in Kashmir following clashes. चूंकि वहां पर थोड़े बहुत क्लैशेस हुए, थोड़े बहुत तनाव की स्थिति हुई, तो वहां पर कर्ब्स यानी कि रोक लगा दी गई है मूवमेंट पर बैक कश्मीर को following clashes. Internet mobile access suspended in Jammu. Four thousand detained in Kashmir, चार हज़ार लोगों को कश्मीर में डिटेन कर लिया गया है। स्टोन्स, डिटेन मतलब होता है पुलिस की हिरासत में लेना। Stones thrown by protesters lying scattered on the road at Habba Kadal, यहाँ पर आप देख सकते हैं पत्थर पड़े हुए हैं। तो यहाँ पर कब मतलब होता है रोक लगाने के सेंस में। आगे लिखते हैं any talks with Pak only on P O K, यानी कि अगर अब भारत पाकिस्तान से कोई बात होती है तो वो सिर्फ और सिर्फ पीओके पर होगी, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पे होगी। डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने कहा है, says the no other issue remains for dialogue, किसी अन्य विषय पे अब बात करने को बचा नहीं है, बात अगर होगी तो वो सिर्फ और सिर्फ आपकी पीओके पे होगी, उनका कहना है। इसके अलावा जब आप यहाँ पे पढ़ते हैं तो लिखते हैं अनयील्डिंग स्टैंड। तो अनयील्डिंग का मतलब क्या होता है? अनयील्डिंग का मतलब हो जाता है, unyielding is an adjective, meaning हो जाता है if a person is unyielding they are not easily influenced और they are unlikely to change their mind, यानी कि वो बदलने वाले नहीं हैं, झुकने वाले नहीं हैं, सरेंडर नहीं करने वाले हैं, इनफ्लेक्सिबल हैं, रिजिड हैं अपने इरादों को लेकर, अनयील्डिंग हैं, अब वो झुकने वाले नहीं हैं, ये कहने का मतलब हो गया। फॉर एग्जाम्पल अगले देखो यहाँ पर लिखा हुआ है day before schools reopen parents wary, यानी कि जिस दिन स्कूल कल से स्कूल आज से स्कूल खुलने वाले थे वहाँ के, तो उसी सेंस में कहता है पेरेंट्स वेरी कर रहे हैं। वेरी का मतलब क्या होता है? वेरी होता है बेटा एडजेक्टिव, कहने का मीनिंग हो जाता है not having or showing complete trust in someone or something that could be dangerous or cause trouble. यानी कि किसी भी चीज़ में आप संदेह की निगाह से देखना और आपको ऐसा लगना कि ये चीज़ पता नहीं सही है या नहीं है। तो वेरी का मतलब होता है किसी चीज़ को लेकर कॉशियस होना। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो मतलब है वो ये है कि कल से आज से स्कूल खुल रहे हैं, तो पेरेंट्स को इस बात की चिंता है कि स्थिति सामान्य रहेगी या नहीं रहेगी। अगर सामान्य रहेगी तब तो ठीक है, और नहीं रहेगी तो ये उनके लिए अच्छा नहीं है। तो not having or showing complete trust in someone, किसी को संदेह की निगाह से देखना इसलिए कि वो हो सकता है डेंजरस हो या ट्रबल हो सकती हो, समस्या हो सकती हो। अगर हम सिनोनिम्स की बात करें तो हो जाते हैं आपके alert, cautious, chary, circumspect, conservative, considerate, gingerly, guarded, heedful and careful. ये आपके सिक्स के सिनोनिम्स हो जाते हैं, alert, cautious, chary, circumspect, conservative, considerate, gingerly, guarded, heedful and careful, इसके सिनोनिम्स हो जाते हैं। एंटोनिम्स की बात करें तो हो जाते हैं आपके careless, heedless, incautious, unguarded, unmindful या अनवेरी। ये इसके सभी के सिनोनिम एंटोनिम्स हो जाते हैं। केयरलेस होना, हीडलेस होना यानी कि अनकॉशियस होना, आपको कोई फर्क नहीं पड़ रहा उस सेंस में आना। ओके, अगला देखिए यहाँ पर कहते हैं India Bhutan are natural partners. India और भूटान जो है वो नेचुरल पार्टनर्स हैं। They understand each other well says P M Modi. प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है वो एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हैं। अगर आप यहाँ पर देखें तो कहते हैं prime minister strikes a chord with students. तो यहाँ पर एक इडियम यूज हुआ है स्ट्राइक अ कॉर्ड। तो जानते हैं इसका मीनिंग क्या होता है? Strike a chord with somebody का मतलब क्या होता है कि टू do, to से और do something that makes people feel sympathy और एंथुजियाज्म, यानी कि कुछ ऐसी बात करना या कुछ ऐसी ऐसी हरकत करना, एक्टिविटी करना जिससे कि सामने वाले को लगे कि आप उसके लिए सिंपैथी फील करते हैं, आप उसके लिए एंथुजियाज्म फील करते हैं। ठीक है, तो यानी कि गर्मजोशी का आप एहसास दिलाना किसी को, आप ये कह सकते हैं। तो ठीक है, तो स्ट्राइक अ कॉर्ड का मतलब हो गया कि उन्होंने स्टूडेंट से बात करी और उनको ऐसा फील कराया कि वो उनके शुभचिंतक हैं और वो उनके बारे में सोचते हैं। तो यही यहाँ पर स्ट्राइक अ कॉर्ड का मतलब हो जाता है। ठीक है, so the speaker had obviously struck a chord with his audience. यहाँ पर जैसे स्पीकर ने ऑब्वियसली ऑडियंस के साथ में एक अपना सिंपैथिक सिंपैथेटिक या एंथुजियाज्म का भाव फील कराया, ये मीनिंग हो गया। आगे बढ़ते हैं तो कहता है कि आपका तिरसठ किल्ड इन ब्लास्ट का एट काबुल वेडिंग। काबुल में एक शादी में वहाँ पर एक किसी फिलिस्तीनी या आप जी फिलिस्तीनी नहीं, आप उसे क्या कहते हैं, फिदायीनी हमला किया, यानी कि सुसाइड बॉम्बिंग किया। I S claims responsibility, I S ने उसकी जिम्मेदारी ली है। Main many women and children are among victims, one eighty injured. Joy turns into mourning for groom, fears over bad deal. तो माउनिंग मतलब होता है आपका, मॉर्निंग का मतलब हम देखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रीफ स्ट्रिकन, तो देखिए क्या लिखते हैं यहाँ पर, ग्रीफ स्ट्रिकन का मतलब क्या होता है? Grief stricken is an adjective, meaning हो जाता है feeling extremely sad because of something that has happened, specially the death of somebody. चूंकि किसी की मृत्यु हुई है इसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा दुख फील कर रहे हैं, इसे हम कहते हैं ग्रीफ स्ट्रिकन। ठीक है, तो there was no way of consoling her grief stricken family. तो ये ग्रीफ स्ट्रिकन आपका इसी से बना है कि यानी कि बहुत ज़्यादा दुखी होना, बहुत अधिक दुख फील करने के सेंस में आता है आपका ग्रीफ स्ट्रिकन। ठीक, और यहाँ पर वर्ड लिखते हैं माउन। तो माउन का मतलब क्या है? Mourn is a verb, meaning हो जाता है टू फील और show great sadness because someone has died. तो यानी कि फील करना या फिर शो करना बहुत ज़्यादा दुख चूंकि किसी की मृत्यु हो गई है इस वजह से। सिनोनिम्स आपके होते हैं agonise, anguish, bleed, hurt, grieve, sorrow, suffer, ये आपके सिनोनिम्स हो जाते हैं। एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? आप इसी में लेमेंट भी लिख सकते हैं, लेमेंट का मतलब भी होता है विलाप करना। एंटोनिम्स आपके हो जाएंगे डिलाइट, बहुत खुश होना, exult in, glory in, join, rejoice, ये आपके एंटोनिम्स हो जाते हैं। Got it. इसके अलावा देखिए यहाँ पर लिखते हैं डेथ, डिमाइस, डिसीज, कैजुअलिटी। अब मैं आपको जितने भी वर्ड्स यहाँ पर डेथ से रिलेटेड हैं, जितने भी वर्ड्स हैं डेथ से रिलेटेड, मरने से लेकर भूत बनने तक की प्रक्रिया के सारे वर्ड्स मैं आपको कवर करा दूंगा। तो डेथ, डिमाइस, डिसीज या कैजुअलिटी क्या होता है? डेथ, डिमाइस या फिर डिसीज या कैजुअलिटी का मतलब होता है आपका किसी की मृत्यु होना, फैटिलिटी होना। ठीक है, तो डेथ, डिमाइस, डिसीज, कैजुअलिटी मतलब होता है मृत्यु होना। ठीक है, तो death, demise, disease, casualty का मतलब हो जाता है आपका मृत्यु। इसके अलावा आगे आता है कैडवर, कैरकास, कॉप्स, कैरियन और कैडेवरस आइज। क्या मीनिंग होता है देखिए, कैडवर होता है डेड। इन सभी का मीनिंग जो होता है वो इन सभी का मीनिंग होता है कहीं ना कहीं डेड बॉडी। इन सभी का मीनिंग डेड बॉडी ही है, लेकिन डेड बॉडी के सिनोनिम्स में इन्हें हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा मीनिंग अलग है आपका यहाँ पर। ठीक, क्या मतलब हो जाता है आपका कैडवर? कैडवर आता है मेडिकल सेंस में। तो मेडिको स्टूडेंट्स जो होते हैं वो जिसके ऊपर अपना एग्जामिनेशन करते हैं उसे हम कहते हैं कैडवर, वो जिस डेड डेड बॉडी के ऊपर करते हैं। कैरकस क्या होता है? कैरकस हम बोलते हैं डेड बॉडी ऑफ एनिमल, ये बेसिकली एनिमल के लिए होता है आपका। ठीक है, कॉप्स जो होता है, कॉप्स डेड बॉडी होता है ऑफ ह्यूमन का हो जाता है। ठीक, कैरियन क्या होता है? कैरियन डेड बॉडी होता है एनिमल का, जो कि decaying flesh of a dead animal, इसका मतलब हो जाता है decaying flesh of a dead animal.
एक एनिमल जिसकी मृत्यु हो चुकी है उसका जो जो डेड बॉडी है वो डिके कर रहा है, उसे हम कैरियन कहते हैं। और कैडवरस आईज का मतलब हो जाता है पेल, बहुत ही पेल पीली और ऐसा लग रहा है कि बहुत ही बीमार है, तो उस तरीके की आईज के लिए आता है कैडवरस आईज, जिसे हिंदी में आप कह सकते हैं निस्तेज आंखें। मतलब होता है कुछ ऐसी आंखें जिनका जिनकी बहुत ही ज़्यादा अजीब सा फील हो रहा है और जो देखने में ही बीमार लग रही हैं, पेल हैं, थिन हैं एंड लुकिंग इल, उसे कहते हैं कैडवरस। ठीक है, अगला आता है श्राउड। श्राउड का मतलब क्या होता है? कफन। श्राउड का मतलब क्या हो जाता है? कफन को हम बोलते हैं अंग्रे, हिंदी अंग्रेजी में श्राउड। ठीक है, तो कफन का मतलब हो जाता है श्राउड आपका। अगला आता है श्राउडेड इन मिस्ट्री। तो श्राउडेड इन मिस्ट्री का मतलब क्या होता है? Shrouded in mystery is called, shrouded in mystery का मतलब जिसके बारे में ज्यादा पता नहीं हो, मतलब हो जाता है not much is known about it. ठीक है, जो रहस्य में है, तो ये आ जाता है मीनिंग आपका रहस्यमय, या फिर आप इसे कह सकते हैं not much known about something, not much is known about it. ठीक है, अगला आता है कास्केट या फिर कॉफिन। तो कास्केट हम बोलते हैं उसे जिसके जिसपे कॉफिन को ले जाया जाता है, और कॉफिन आप बोलते हैं ताबूत को जिसमें डेड बॉडी को रखा जाता है, अंग्रेजी फिल्मों में आपने देखा होगा। ठीक है, अगला आता है बायर। <coughs> एक्सक्यूज मी, सॉरी, अगला आता है आपका बायर। तो बायर हम किसे बोलते हैं? आपका बायर is called, आपका बायर किसे कहते हैं? बायर हम बोलते हैं आपका अर्थी को। ठीक है, जो जैसे हिंदी में आपके, जैसे अंग्रेजी में सॉरी क्रिश्चियनिटी में आप ताबूत रखते हैं, वैसे ही हिंदुओं में जो अर्थी रखा जाता है उसे हम कहते हैं बायर। अगला आता है कॉर्टेज या फिर फ्यूनरल प्रोसेशन, ये बोलते हैं हम शव यात्रा को। ठीक है, अगला आता है मॉर्ग्यू या फिर मॉर्चरी। मॉर्ग्यू या फिर मॉर्चरी बोलते हैं जहां पर पोस्टमार्टम होता है या जिसे हम मुर्दा घर कहते हैं। ठीक है, और वहां पे होता क्या है? पोस्टमार्टम होता है, या फिर उसे आप अंग्रेजी में ऑटोप्सी भी कह सकते हैं। मतलब हो जाता है ऑटोप्सी होना, मतलब पोस्टमार्टम होना, मतलब examination of a dead body. ठीक है, उसे कहते हैं। अगला आता है फ्यूनरल या फिर ऑब्सेक्यूज। फ्यूनरल या फिर ऑब्सेक्यूज का मतलब हो जाता है फ्यूनरल ऑब्सेक्यूज लास्ट राइट्स, मतलब हो जाता है फ्यूनरल होता है आपका शव यात्रा। ठीक है, फ्यूनरल ऑब्सेक्यूज का मतलब हो जाता है शव यात्रा। लास्ट राइट्स का मतलब हो जाता है अंतिम संस्कार। अंतिम संस्कार को हम कहते हैं लास्ट राइट्स। ठीक है, तो जैसे कहते हैं ना कि अंतिम संस्कार उनका हुआ, तो मतलब होता है last rites were performed on that day, is called आपका आ, last rite. और ऑब्सेक्यूस क्या है? ऑब्सेक्यूस भी हम अंतिम संस्कार को ही कहते हैं, मतलब हो जाता है फ्यूनरल सेरेमनीज, फ्यूनरल सेरेमनीज, ठीक है। अगला वर्ड आता है आपका बरियल या फिर क्रेमेशन। बरियल मतलब हो जाता है बरी करना, मतलब हो जाता है दफनाना। बरियल मतलब हो गया दफनाने से, और क्रिमेशन का मतलब हो जाता है जलाना, यानी कि आप शव को जब जलाते हैं तो उसे कहते हैं आपका क्रिमेट, क्रिमेट कर देना मतलब जलाना, ठीक है। बरी या फिर इंटर करने का मतलब हो जाता है दफनाने से ही आता है, ओके। अगला आता है grave, graveyard, churchyard, cemetery. तो देखो ग्रेव का मतलब होता है कब्र, ठीक, और ग्रेव मतलब कब्र, यार्ड मतलब जगह, तो ग्रेव यार्ड मतलब जहां पे कब्र होती है, चर्च यार्ड या सिमेट्री, इन तीनों का मतलब हो जाता है आपका कब्रिस्तान, ठीक है। ग्रेव का एक और मतलब होता है, ग्रेव का मतलब होता है कि this is a grave issue, कहने का मतलब होता है this is a serious issue. तो ग्रेव हम सीरियस के लिए भी बोलते हैं, ठीक है। जैसे this is, if someone says that this is a grave issue, मतलब होता है this is a very serious issue, ठीक है, and you should think about it. तो this is a grave issue, तो ग्रेव का मतलब होता है सीरियस, ठीक है। इसके अलावा अगला आता है ऑबिचुरी। ऑबिचुरी होता है जो आप अखबार में छपवाते हैं, जिसे हम कहते हैं शोक संदेश, ठीक है। अखबार में लोग छपवाते हैं शोक संदेश, उसे कहते हैं ऑबिचुरी। अगला आता है एलिजी या फिर डायज। ये बोलते हैं हम शोक गीत को, जब किसी की मृत्यु पर जो चर्च वगैरह में एक गीत गाया जाता है उसे एलिजी या फिर डायज कहते हैं। इसी तरीके से अगर आपने हॉलीवुड मूवीज़ देखी होंगी तो जब किसी की मृत्यु होती है तो आपने देखा होगा कि वो चर्च की एक बेल दिखाते हैं, तो that is called death knell. तो डेथ नेल क्या होता है? डेथ नेल हम बोलते हैं उसी में, वही जो बेल, जो चर्च में जो बेल बजाई जाती है उसको बोलते हैं आपका डेथ नेल। तो नेल आपका क्या है? नेल एक तरीके की घंटी है जो आपकी बजाई जाती है चर्च वगैरह में। An an event that means that the end or destruction of something will come soon, तो वहाँ उसी को बजाते हैं, उसे कहते हैं डेथ नेल, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हैं an event that means that the end or destruction of something will come soon। मतलब अगर डेथ नेल बज गई है, कहने का मतलब ये हो गया कि कुछ बहुत जल्द ही बुरा होने वाला है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखूं if he loses if he loses his referendum if he loses his referendum it will sound the death knell, it will sound the death knell of his leadership. It will sound the death knell of his leadership. Just a second. It will sound the death knell of his leadership. कहने का मतलब हुआ कि यदि वो रेफरेंडम को हार जाता है तो उसका लीडरशिप की मौत आखिरी घंटी बज चुकी बच जाएगी। कहने का मतलब है उनकी लीडरशिप की कहानी एक तरीके से ख़त्म हो जाएगी। तो this is the death knell of his leadership, कहने का मतलब ये हो जाता है। ठीक है, अगला सेंटेंस लिखते हैं क्रिमेशन ग्राउंड या फिर क्रेमेटोरियम। तो क्रिमेशन ग्राउंड या फिर क्रेमेटोरियम वहाँ उस इस, उस स्थान को बोलते हैं जहाँ पर श, आपके शव जलाए जाते हैं या इसे आप शमशान भी कह सकते हैं। ठीक है, अगला आता है लिट the pyre, यानी कि आप चिता में आग लगाना। ठीक है, अगला आता है आपका लास्ट रिमेन्स या फिर मॉर्टल रिमेन्स, या इसे आप बोलते हैं अंतिम अवशेष। जो एंड में अवशेष बचते हैं उन्हें हम कहते हैं लास्ट रिमेन्स या मॉर्टल रिमेन्स। ओके, उसके बाद जब आप उसे अस्थियां बचती हैं तो उन्हें आप क्या करते हैं, उन्हें आप इमर्स कर देते हैं या फिर इन्हें एशेज भी कहते हैं। जो एशेज आपकी क्रिकेट सीरीज़ है वो इसी पे है कि किसी ने स्टेटमेंट दिया था कि actually there used to be conflict between England and Australia that जो आपका एशेज जो है गेम ये किससे बना है, ये जो क्रिकेट जो गेम है ऑस्ट्रेलियंस कहते हैं ये उनका ओरिजिन है और इंग्लैंड कहते हैं कि उनका ओरिजिन है। तो this is between this conflict उन्होंने इस चीज़ को शुरू किया था एशेज सीरीज़। तो जब वो हार गए थे तो ऑस्ट्रेलिया के किसी व्यक्ति ने कहा था कि Australia brought the Ashes of cricket event in Australia, तो उसी को बोलते हैं एशेज, मतलब होता है आखिरी के लास्ट रिमेन्स या मॉर्टल रिमेन्स। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका अंतिम अवशेष। इमर्स का मतलब होता है आपका विसर्जित करना। जो ये एशेज होती हैं इन्हें आप क्या करते हैं, विसर्जित कर देते हैं। जस्ट अ सेकेंड, विसर्जित करना। ठीक है, अगला आता है टॉम या फिर मौसलम। टॉम या फिर मौसलम आप मकबरे को कह सकते हैं, जैसे अकबर का मकबरा या टॉम या फिर उसे मौसलम भी कहा जा सकता है। अगला आता है epitaph. Epitaph is the written inscription of the tomb. ठीक है, किसी की कब्र पे लिखा गया रिटन इंस्क्रिप्शन, तो this is called epitaph, written inscription on a tomb. ठीक है, किसी आ, किसी कब्रगाह पे लिखे गए जो रिटन इंस्क्रिप्शन है that is called tomb. Memorial या फिर मॉन्यूमेंट, मेमोरियम बोलते हैं किसी की याद में बनाया गया कोई कोई बिल्डिंग है, that is called memorial. Monument आपके भी आ, किसी आ, किसी बिल्डिंग को बोल सकते हैं। अगला आता है डेथ एनिवर्सरी। डेथ एनिवर्सरी का मतलब हो गया कि आपका आ, साल में जो बरसी होती है, जिसे आप बरसी कह सकते हैं हिंदी में, उसे बोलते हैं। अगला आता है पे ट्रिब्यूट, पे होमेज या पे ओबिसेंस। इसका मीनिंग होता है आपका किसी को श्रद्धांजलि देना। ठीक है, जैसे आप अक्सर देखते होंगे कि नरेंद्र मोदी ने अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि दी, तो he paid homage to him. Play pay floral tribute का मतलब हो जाता है पुष्पांजलि देना। जैसे आप देखते होंगे कई बार कि पुष्प समर्पित करते हैं किसी की ग्रेवयार्ड पे, उसे कहते हैं पे फ्लोरल ट्रिब्यूट। अगला है रीद या फिर रीत। तो ये आपने देखा होगा कि अक्सर जैसे किसी की डेथ होती है तो नेता लोग इस तरीके के गोल गोल गार्लैंड लेके जाते हैं और उसे चढ़ाते हैं, that is called रीद आपका। ठीक है, किसी की डेड बॉडी पे।
और जो आपकी जो गार्लैंड होती है उसे आप गार्लैंड कहते हैं। गार्लैंड जो फूलों की माला है उसको बोलते हैं। रीद ये इस तरीके की जो होती है। सोल या फिर स्पिरिट आप बोलते हैं आत्मा को। अगला आता है apparition, ghost, poltergeist, spook, phantom या स्पेक्टर, ये हम बोलते हैं भूत को। ठीक है, ये सारे वर्ड आप याद रखेंगे, apparition, ghost, poltergeist, spook, phantom या सीक्रेट। स्पेक्टर मतलब होता है भूत। ट्रांसमाइग्रेशन क्या होता है? आत्मा का एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश कराना क्या कहलाता है? ट्रांसमाइग्रेशन। तो ट्रांसमाइग्रेशन क्या है? ट्रांसमाइग्रेशन जैसे आपने फिल्मों में देखा होगा, क्या करते हैं कि आत्मा का एक शरीर से दूसरे शरीर में ट्रांसफर कराते हैं, that is called transmigration. मतलब हो गया the passing of a person soul, the passing of a person soul after their death into another body, after their their death into another body, किसी दूसरे की बॉडी में प्रवेश कराने को कहते हैं ट्रांसमाइग्रेशन। अगला आता है हॉन्ट, मतलब होता है डराना किसी को। हॉन्टेड हाउस बोलते हैं हम किसे, भूतिया घर को बोल सकते हैं। जैसे फिल्मों में आप दिखाते हैं ना हॉन्टेड हाउस, एक मूवी भी है हॉन्टेड आपकी, तो उसे बोलते हैं भूतिया घर। ठीक, अगला है एक्सोरसाइज, एक्सोर्सिस्ट या एक्सोर्सिज्म। एक्सोर्सिज्म एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया, एक्सोरसाइज आपका एक्सोरसाइज आपका वर्ब हो गया, और एक्सोर्सिस्ट आपका वो कॉमन नाउन हो गया, जो व्यक्ति एक्सोर्सिज्म कर रहा है। कहने का मतलब हो जाता है जो ब्लैक मैजिक करता है, जो भूत को इधर उधर करता है, जो भूतों के साथ बातें करता है, उसे बोलते हैं एक्सॉर्सिस्ट। ठीक है, तो एक्सॉर्सिस्ट आपका किसे बोलते हैं? एक्सॉर्सिस्ट बोलते हैं आपका एक्सरसाइज करने का मतलब हो गया to make an evil spirit leave a place, जो to remove something that is bad और पेनफुल फ्रॉम your mind. तो ये कहने का मतलब हो गया जो भूतों को भगाता है, one who one who one who makes ghost leave a place by his prayers. ठीक है, उसे कहते हैं एक्सोर्सिस्ट, एक्सोरसाइज या एक्सोर्सिस्ट। अगला है विल और टू डाई टेस्टेट का मतलब हो जाता है विल लिख कर मरना, यानी कि वसीयत करके मरने के सेंस लिए आता है आपका टू डाई टेस्टेट। और टू डाई इन टेस्टेट का मतलब होता है बिना वसीयत के मरना। ठीक है, उसे कहते हैं आप टू डाई इन टेस्टेट। और नेक्स्ट आता है सियांस या फिर ऊजा। ये क्या होता है आपका? ऊजा एक तरीके का ऊजा एक तरीके का गेम होता है जिसमें आप ऊजा बोर्ड बोलते हैं जिसे आप, तो ऊजा एक तरीके का ऊजा बोर्ड होता है जिसमें आप मानते हैं ऐसा कि वो मतलब जो इंस्पेक्टर है या जो एक भूत है वो आपकी चीज़ें कर रहा है। तो board marked with letters of the alphabet and other signs used in scenes to receive messages said to come from people who are dead. तो ऐसा कहा जाता है कि मतलब ऊजा एक तरीके का गेम है। अगर आपने एक एक शो था, एक वेब सीरीज, एक चैनल है यूट्यूब पे एस I T करके, तो उन्होंने एक शो में अपने एक एपिसोड में दिखाया था ऊजा। मतलब क्या है कि कोई भी सवाल पूछो और उसका आंसर आता है, तो वो ऐसा मानते हैं कि जो डेड व्यक्ति है वो इसका आंसर दे रहा है, तो उससे रिलेटेड आपका ये आता है ऊजा बोर्ड। ठीक है, अगला है आपका सीएंस। तो सीएंस क्या है आपका? सीएंस एक तरीके का A meeting at which people try to make contact with and talk to spirit of dead people. तो सीएंस एक तरीके का मीटिंग uh, है जिसमें a meeting in which people try to talk, in which people try to talk dead people, try to talk to dead people. तो ये उसी तरीके से भूत से रिलेटेड आपका ये कंसेप्ट ये भी है आपका, ठीक है। तो ये सारे वर्ड जितने आपके डेड से रिलेटेड वर्ड हो सकते हैं मैंने आपको बता दिए हैं। इसके अलावा कोई ऐसा शब्द नहीं बचता है जो कि आपका डेड से रिलेटेड हो। आप अक्सर एक ही वर्ड ये देख सकते हैं, he left for a heavenly abode, he left for heavenly abode. अगर कोई ऐसा लिखता है he left for heavenly abode, इसका मतलब हो जाता है he died. तो हेवनली अबोर्ड का मतलब होता है कि किसी व्यक्ति की मृत्यु होने से रिलेटेड आपका ये आता है, ठीक है। तो he left for heavenly abode का मतलब हो जाता है कि उन, उसकी मृत्यु हो गई। तो हेवनली अबोर्ड का मतलब I think आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। So let's keep it till here. आशा करता हूँ आपको ये इतनी बात समझ में आया होगा जितना पढ़ाया मैंने। Thank you so much for watching this video. Have a very good day. Bye bye. Take care. Have a good day. Also if you want to subscribe to Unacademy Plus, you don't forget to use my referral code, that is amantrivedi. Also aman trivedi dot com पे जरूर जाइएगा, वहाँ पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ मिलेगी। amantrivedi डॉट कॉम पे लॉगिन कीजिएगा, आपको कुछ नहीं करना है, बस amantrivedi डॉट कॉम पे जाना है, जहाँ पर मैं डेली आपको असाइनमेंट देता हूँ, साथ ही साथ मैं डेली आपको इस वीडियो की पीडीएफ देता हूँ। Thank you so much for watching this video. Have a very good day. Bye bye. Take care. Have a good day.